आज हम लोग आपकी कक्षा दस के अध्याय सात में स्वदेश प्रेम शीर्षक से कविता है, जिसकी रचना श्री रामनरेश त्रिपाठी जी ने की है। आज हम लोग इसके पहले पद्यांश की व्याख्या सीखते हैं। बहुत ही सरल है, यदि आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो बात समझ में आ जाएगी। सबसे पहले हम लोग इसमें आए हुए सभी शब्दों का अर्थ जान लेते हैं, क्योंकि यदि इन सभी शब्दों का अर्थ आपको मालूम रहेगा तो व्याख्या आप आसानी से कर ले जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले सभी शब्दों का अर्थ देख लेते हैं। अतुलनीय, अतुलनीय का मतलब होता है जिसकी तुलना न की जा सके, यानी जिसको आप कहते हैं बेजोड़। जिनके ये शब्द भारत के महापुरुषों के लिए आया है। प्रताप माने शौर्य का वही रहेगा। साक्षी है मतलब गवाह है या देखने वाला है। प्रत्यक्ष माने प्रत्यक्ष रूप से। दिवाकर माने सूरज। घूम घूम कर इसका वही अर्थ रहेगा, बदलेगा नहीं। देख चुका है इसका भी वही अर्थ रहेगा। जिनकी ये महापुरुषों के लिए आया है भारत के, तो वही रहेगा। निर्मल माने स्वच्छ, कीर्ति माने प्रसिद्धि, निशाकर माने चंद्रमा। देख चुके हैं वही रहेगा। जिनका अर्थात भारत के महापुरुषों का। वैभव, वैभव को हम लोग वैभव ही करके व्याख्या कर लेंगे, ठीक है। ये नभ, ये नभ माने यह आकाश, यह आकाश या ये आकाश के वही रहेगा। अनंत माने जिसका अंत ना हो। तारागण माने तारों का समूह। अगणित माने जिनकी गणना न की जा सके, यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में। बार वही रहेगा, इसके साथ जुड़ा है अगणित बार माने अत्यधिक बार। सुन चुका है वही रहेगा, बदलेगा नहीं। नभ माने आकाश, जिनका भारत के महापुरुषों का। विजय घोष, विजय की, विजय का घोष, विजय घोष, विजय का घोष। रण गर्जन माने युद्ध की गर्जना। तो सभी कठिन शब्द हो गए। हम लोग अब इसकी व्याख्या करें। इसके पहले चूंकि यह पहला ही पद्यांश है तो हमें यहाँ पे संदर्भ और प्रसंग भी लिखना पड़ेगा। तो चलिए हम संदर्भ और प्रसंग की बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग संदर्भ लिखेंगे और डैश डाल के लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य खंड में संकलित स्वदेश प्रेम शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता श्री रामनरेश त्रिपाठी जी हैं और यह कविता उनके काव्य संग्रह स्वप्न से ली गई है और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा।
चलिए अब प्रसंग की बात कर लें। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और डैश डाल के लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि राम नरेश त्रिपाठी जी ने भारत के महापुरुषों की गौरव गाथा का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और डैश डाल करके थोड़ा सा हाँ, पहले अपनी तरफ से लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में कवि राम नरेश त्रिपाठी जी भारत के महान पूर्वजों का की गौरव गाथा का, महान पूर्वजों की गौरव गाथा का वर्णन करते हुए कहते हैं। अब आ जाइए काव्य पर, वर्णन करते हुए कहते हैं। अभी इसको छोड़े रहिए, ठीक है। वर्णन करते हुए कहते हैं, जिनके पराक्रम का प्रत्यक्षदर्शी स्वयं सूर्य है। फिर अपने जोड़े और, और जिनकी स्वच्छ प्रसिद्धि का, प्रसिद्धि को, स्वच्छ प्रसिद्धि को चंद्रमा अपने जोड़े पूरे विश्व में, पूरे विश्व में घूम घूम कर देख चुका है। जिनका वैभव ये आकाश के अनंत तारागण भी देख चुके हैं। जिनकी विजय घोष और रण की गर्जना को यह आकाश अनगिनत बार सुन चुका है, वह अतुलनीय है। आ जाइए पहले शब्द पर, वह अतुलनीय है, अर्थात इसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती है और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।